दोस्तों नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों आज हम बात करेंगे तुला लव राशिफल नवंबर दो हज़ार बाईस। नवंबर का महीना तुला राशि वालों आपकी लव लाइफ, आपकी मैरिड लाइफ, आपके रिलेशनशिप के लिए कैसा रहेगा, आइए जानते हैं। दोस्तों नवंबर का लव राशिफल शुरू करें उससे पूर्व आपको बता दें, हमारा लव राशिफल चंद्र राशि यानी मून साइन के अनुसार होता है। उसी के अनुसार इस लव राशिफल को देखें व सुनें। अगर आपको चंद्र राशि यानी मून साइन पता नहीं है तब आप इसे नाम राशि के अनुसार भी देख व सुन सकते हैं। दोस्तों नवंबर में चार ग्रहों के मुख्य परिवर्तन हो रहे हैं। ग्रह गोचर की ये चार बड़ी घटनाएं, चार बड़े परिवर्तन आपकी लाइफ में बहुत बड़े, बहुत ही महत्वपूर्ण परिवर्तन लेकर आने वाले हैं। ये कौन से परिवर्तन हैं, क्या आपकी लाइफ में क्या परिवर्तन कर सकते हैं, आइए जानते हैं। सबसे पहले ग्रह गोचर के परिवर्तन बता देते हैं, उसके बाद में आपको बताएंगे राशिफल। सबसे पहला परिवर्तन ग्यारह नवंबर को वृश्चिक में शुक्र का प्रवेश होगा। दूसरा परिवर्तन तेरह नवंबर को वृषभ में वक्री मंगल का आगमन होगा। तेरह नवंबर को वृश्चिक में बुध जाएंगे और सोलह नवंबर को वृश्चिक में सूर्य जाएंगे। तो ये चार मुख्य परिवर्तन हैं और इनसे आपकी लाइफ निश्चित रूप से बहुत बदलने वाली है। क्या बदलाव होगा आइए जानते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं जो लोग सिंगल हैं उनकी, उसके बाद में लव लाइफ की, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन की, मैरिड लाइफ की, एक्स्ट्रा अफेयर की, इन सभी के बारे में विस्तार से चर्चा करने के बाद में वीडियो के लास्ट में आपको बताते हैं तीन राशियों के नाम। अगर आप किसी भी एक राशि के पार्टनर से आप बात कर रहे हैं, मतलब आपका कोई भी उन तीन राशियों में से किसी एक राशि का पार्टनर है, तो आपके लिए महीना लकी रहेगा। आइए जानते हैं। सबसे पहले बात करेंगे जो लोग सिंगल हैं उनकी। जो लोग सिंगल हैं उनके लिए देखा जाए तो द्वितीयेश और जो बिल्कुल सिंगल हैं उनके लिए द्वितीयेश की स्थिति बेहद खास होती है। अब द्वितीयेश आपके जो मंगल बनते हैं, मंगल का वक्री होकर के वृषभ में वापसी होना, तो वो इस चीज़ को दर्शाता है कि कहीं ना कहीं जो व्यक्ति आप पहले जिससे बातचीत कर रहे थे या इस महीने भी आप बातचीत करेंगे, बातचीत तो आपकी लगातार चल रही है किसी से, या बहुत ज़्यादा आप किसी से एंगेज होना चाहते हैं, हो भी रहे थे, अब उस पर आपको जो भरोसा होने लगा था वो भरोसा तोड़ देगा, इसलिए आप कहीं ना कहीं उससे हट जाएंगे। और ये विशेष तेरह नवंबर की स्थिति जो दर्शा रही है, मंगल का वक्री होना, वक्री होकर के यहाँ पर वृषभ में आना, वो इस चीज़ को दर्शाता है कि आपका भरोसा वो तोड़ देगा और कहीं ना कहीं आप उस पर शक करने लगेंगे। तो दोस्ती भी रहे या ना रहे, या ऐसी कंफ्यूजन वाली दोस्ती रहे, कंफ्यूज बहुत रहेंगे, उसे प्रपोज करना चाहिए नहीं करना चाहिए, फ्यूचर में उसके साथ में आगे बढ़ना चाहिए नहीं बढ़ना चाहिए, बड़ा कंफ्यूज रहेंगे। तो मंगल आपका काम खराब करेगा। अगर आप किसी के साथ में बहुत ज़्यादा एंगेज हो चुके हैं या हो भी जाते हैं इस महीने, तब भी आप उस पर भरोसा नहीं कर पाएंगे। सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है जो कि भरोसा भरोसा अगर आप किसी पर करते हैं तो आपके लिए, आपके रिश्ते के लिए बहुत ही अच्छा रहता है। लेकिन अगर वो भरोसे के लायक आपको ना लगे और भरोसा आपको हो ना उस पर, आप कंफ्यूज हो उस रिश्ते में बढ़ने से पहले ही, तो निश्चित रूप से वो आगे आपके लिए घातक साबित होगा। बहुत ही कम केस ऐसे पाए जाते हैं जहां पर कि वो बहुत अच्छा सक्सेसफुल हो। जब कंफ्यूजन में या एक तरह से अंधाधुंध फायरिंग करेंगे आप, एक तरह से मतलब विश्वास ना होते भी आगे कदम बढ़ा देंगे, तो कदम डगमगाएंगे, रिश्ता डगमगाएगा, एक ना एक दिन बिखर जाएगा। इसलिए ज़रूरी है कि आपको उस पर पहले बिलीव करना चाहिए, विश्वास करना चाहिए, ट्रस्ट करना चाहिए, तब आगे बढ़ना चाहिए। जो लोग रिलेशनशिप में हैं उनकी अगर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा ऐसी स्थिति बन रही है कि आप बहुत ज़्यादा प्यार करने लगेंगे उस व्यक्ति से, और उस व्यक्ति से भी आपको बहुत प्यार मिलेगा। लेकिन एक बहुत बड़ी दिक्कत है, आप दोनों के बीच में प्यार रहेगा लेकिन तीसरे व्यक्ति का इंटरफेयर, या तो उनके एक्स पार्टनर या आपके एक्स पार्टनर इंटरफेयर करने लगेंगे, बातचीत करने लगेंगे, मैसेज करने लगेंगे, आपको परेशान करने लगेंगे, उन्हें परेशान करने लगेंगे, और यही कहीं ना कहीं थर्ड पार्टी की एंट्री को दर्शाता है। और वो थर्ड पार्टी आप दोनों के बीच में विशेष रूप से तेरह नवंबर के बाद में आ सकती है। बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि ग्यारह के आसपास ही आ जाए। सबसे बुरी स्थिति इसमें यह दिखती है कि जो थर्ड पार्टी है वो कुछ ऐसे ऑफर आपको करने लगे, मतलब ऐसे वादे करने लगे, ऐसे डिमांड आपके सामने कर दे कि आप भी कंफ्यूज हो जाएं, आप फंस जाएं, आपको लगने लगे कि ये तो मेरा पहला प्यार है, तो मेरा पुराना प्यार है, अगर इसने सच में ऐसा कर लिया तो बहुत बड़ी बात है, क्योंकि आपके कुछ लोगों ने भी ऐसा कह रखा था वो तो आपसे कभी कुछ करेगा ही नहीं, ऐसा शादी कर ही नहीं सकता है, या वो तो आपसे प्यार करता ही नहीं था, और वो फिर वापसी आ रहा है, तो ये तो आपको लगेगा कि दूसरों को कम से कम दिखाने के लिए ही इसे फिर से जोड़ लिया जाए। बहुत सारी प्रॉब्लम में आप फंस जाएंगे सिर्फ और सिर्फ कंफ्यूजन या कुछ ऐसा गलत निर्णय आपसे हो जाए कंफ्यूजन में जो आपके लिए, आपके रिश्ते के लिए घातक हो। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन की अगर बात करें तो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में जो लोग हैं उनका हंड्रेड परसेंट तय है वो किसी आपके जो पार्टनर नो कॉन्टैक्ट में गए हैं वो किसी व्यक्ति से इंगेज हो चुके हैं, अफेयर हो चुका है, नहीं हुआ है तो इस महीने जरूर हो जाएगा। मैरिड लाइफ की अगर हम बात करें तो मैरिड लाइफ बहुत बुरी है। मैरिड लाइफ बुरी चल ही रही है बहुत समय से, लेकिन उसे एडजस्ट कर रहे हैं आप, उसे जैसे तैसे कर रहे हैं, एडजस्ट चला रहे हैं।
गोचर की घटनाएं तो यही दिखाती हैं कि आपकी मैरिड लाइफ में हर रोज़ एक चैलेंज होता है, हर रोज़ एक परेशानी होती है, लेकिन उससे आप लड़ते हैं, उससे लड़ना सीखते हैं रोज़। लेकिन इस महीने जो होगा वो आपके लिए, आपकी मतलब आंखें खुली की खुली रह जाएंगी, आश्चर्यजनक होगा और आश्चर्यचकित करने वाली स्थितियां हैं कि आपके पार्टनर किसी व्यक्ति के साथ में बहुत समय से अफेयर में थे और आपको भनक ही ना लगे, लेकिन इस महीने आपको वो अचानक से बोलें कि मैं उससे प्यार करता हूँ, मैं उससे शादी करूँगा या मैं उसके साथ जा रहा हूँ, वहाँ पर जा रहा हूँ, ऐसा जा रहा हूँ। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हों जो अजीब हों, बहुत बुरी हों। शक तो आपको उन पर था, लेकिन जो अब शक होगा वो बहुत ज़्यादा होगा और उस वजह से उस शक से आपको बहुत कुछ ऐसी चीज़ें आप निकालेंगे जो कहीं ना कहीं आपको ये मजबूर कर देगा कि इस शादी का, इस रिश्ते का कोई मतलब नहीं है ये सोचने के लिए। तो मैरिड लाइफ बहुत ख़राब है और मैरिड लाइफ में स्थितियां और ज़्यादा ख़राब होने वाली इस महीने के लास्ट तक। यहाँ पर पॉजिटिव चीज़ ये है कि अगर आपका कहीं, अब एक्स्ट्रा अफेयर की बात कर लेते हैं, एक्स्ट्रा अफेयर आपका कहीं है तो उसमें बहुत अच्छे चेंजेस आएंगे, बहुत अच्छे परिवर्तन आएंगे, बहुत अच्छा रिश्ता आपका हो जाएगा और वो व्यक्ति आपसे शादी करने के लिए कहने लगे या आपके साथ में सीरियस हो जाए, बहुत ज़्यादा आपको सीरियस लव करने लगे, बहुत अच्छा ट्रू लव उसे हो जाए, जो आपकी केयर करे, आपको बहुत सहारा दे, सपोर्ट दे। तो बहुत स्थितियां एक्स्ट्रा अफेयर की अच्छी रहेंगी। सबसे ज़्यादा एक दूसरे के साथ समय बिताएंगे, घूमने फिरने के लिए जाएंगे और जो व्यक्ति एक्स्ट्रा अफेयर में आपको छोड़ कर गया था, ब्लॉक कर दिया था, वो फिर से वापस आएगा तेरह नवंबर के बाद में। तो ये स्थिति है दोस्तों। यह था आपका लव rashifal. आप जानते हैं तीन राशियों के नाम। पहली राशि वृश्चिक राशि है, दूसरी राशि धनु राशि है और तीसरी राशि मीन राशि है। अगर इन राशियों के पार्टनर आपके होते हैं तो आपके लिए महीना लकी रहेगा। दोस्तों यह था आपका लव rashifal. अगर आपको लव rashifal पसंद आए इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। उसके साथ साथ दोस्तों आपको बता दें, अगर आप दो हज़ार तेईस का लव rashifal देखना चाहते हैं तो बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन दबा लें, जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो दो हज़ार तेईस की सबसे पहले मिल पाए। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।